Hi everyone, welcome back to my channel. I hope you are doing well. तो आज का जो मेरा वीडियो है वो है URBANIC HAUL पे। तो मान लीजिए कि Sheinalternative ही है ये, बिल्कुल ही जो फैब्रिक है और जो उसकी क्वालिटी है बिल्कुल शीन जैसी है। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना इस वीडियो को। तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आते हैं मेरे पहले प्रोडक्ट पे, जो है ये एनिमल प्रिंट वाला आपका टॉप। बहुत ही प्यारा टॉप है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेचेबल है। दूसरा क्रॉप है, तो अगर आप क्रॉप टॉप लेना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छी चॉइस है ये उसके हिसाब से। लेकिन मॉडल के आप ऊपर आपको दिख रहा होगा थोड़ा सा कलर चेंज है, मतलब मैंने वो कलर मंगाया था पर जब आया तो थोड़ा सा येलोइश टोन में है ये। पर अगर फैब्रिक वाइज बात की जाए तो पॉलिएस्टर है, बहुत कंफर्टेबल है, बहुत सॉफ्ट है नो डाउट। जो नीचे की बेल्ट है ना आगे ब्लैक वाली, इस वजह से मतलब बिल्कुल फिटेड है ये। तो मेरा जो साइज़ है इसमें मैं मेंशन कर दूँगी, जहाँ तक है मैंने स्मॉल साइज़ ही मंगाया था। तो स्मॉल साइज़ में क्या है कि थर्टी फोर बस तक ही है ये स्मॉल साइज़। इससे ऊपर अगर आप हो तो आपको मीडियम या एल या एक्सएल के लिए जाना होगा। स्लीव्स इसकी फुल है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मैं रिकमेंड करती हूँ। तो आते हैं मेरे नेक्स्ट प्रोडक्ट पे, जो है ये पिंक कलर का टॉप। ये भी काफ़ी ज़्यादा प्यारा है। सबसे अच्छा मुझे ये लगा था इसमें जो क्रॉस वाला नोट दे रखा है ना आगे, आप मॉडल पे देख सकते हो, बिल्कुल एग्जैक्ट वही है। पर फैब्रिक जो है इसका विस्कोस है और जो आ, नहीं मटेरियल विस्कोस है, फैब्रिक रेयॉन है और कैजुअल टॉप है ये, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है ये भी। लेकिन इसमें मुझे एक चीज़ जो लगी वो ये कि काफ़ी ज़्यादा थिन मटेरियल है, बहुत ही ज़्यादा पतला। तो उसके अंदर जो आपको बी पहननी होगी यानी ब्रा पहननी होगी वो आप ट्यूब ब्रा ही पहन सकते हो, क्योंकि वरना बाकी बेल्ट वगैरह की शेप इसमें काफ़ी ज़्यादा आ रही थी पीछे की साइड। और अगर कंफर्टेबल जोन की बात की जाए, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और कंफर्टेबल है, तो मैं इसे हाईली रिकमेंड करती हूँ। तो आते हैं मेरे नेक्स्ट प्रोडक्ट पे, जो है ये अगेन एक प्रिंटेड टॉप। इसकी जो लेंथ है वो काफ़ी लंबी है, क्रॉप टॉप जैसी नहीं है। तो जो लोग क्रॉप टॉप नहीं पहन सकते वो इसे मंगा सकते हैं, क्योंकि मटेरियल वाइज भी काफ़ी अच्छा है, पॉलिएस्टर है और काफ़ी ज़्यादा ही कंफर्टेबल है, सॉफ्ट है और थोड़ा हाई नेक की तरफ है, आप देख सकते हो। मटेरियल इसका भी पतला है, लेकिन आपका दिखेगा नहीं, इसमें कुछ भी विजिबल नहीं होगा। और जो लेपर्ड प्रिंट है वो काफ़ी ज़्यादा क्लियर और बहुत ही ब्राइट है। दूसरा बहुत ही रिलैक्स टॉप है, आप मतलब समर्स के हिसाब से बहुत बेस्ट है। जैसे कि उस टाइम हमें स्वेटिंग प्रॉब्लम रहती है तो हम लाइट से लाइट फैब्रिक पहनना चाहते हैं, तो मैं इसे हाईली रिकमेंड करती हूँ कि प्राइस के अकॉर्डिंग भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो आते हैं मेरे नेक्स्ट प्रोडक्ट पे, जो है ये टॉप। ये मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट टॉप है इस पूरे हॉल का, क्योंकि मुझे इतना उम्मीद नहीं थी कि ये टॉप इतना अच्छा आएगा। ये टॉप एग्जैक्ट अगर किसी ने ज़ारा की साइड देखी हो ना, वहाँ पर भी है, वहाँ का और इसके फैब्रिक का कंपैरिजन मैं नहीं कर सकती। मैंने वहाँ से ऑर्डर नहीं किया है, मैंने इस वाले से ऑर्डर किया।
लेकिन इसका फैब्रिक वाइज बात की जाए तो वैसे पॉलिएस्टर है, लेकिन बिल्कुल ही वेलवेट टच है, ठीक है। बहुत प्यारा है, अच्छे वाला वेलवेट है, फर्जी वाला नहीं। साइड में चैन दे रखी है पर उसकी मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी थी खोलने की, क्योंकि इतना सही था ये फिटिंग में कि आराम से मैंने इसे पहन लिया ऊपर से ही। जो इसकी स्लीव्स आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं, बिशप स्लीव्स दे रखी हैं। आप इसे स्कर्ट के साथ कैरी कर सकते हो और गले में छोटा सा पीस या स्टेटमेंट इयरिंग्स के साथ आप इसे एथनिक लुक में भी कन्वर्ट कर सकते हो और आप इसको एज अ वेस्टर्न लुक भी पहन सकते हो। काफ़ी ज़्यादा ही अच्छा टॉप है, बहुत प्यारा कलर है, हर किसी पे सूट होगा। I highly recommend this. Price थोड़े प्राइस ज़्यादा है लेकिन मतलब वर्दी है। आते हैं मेरे नेक्स्ट प्रोडक्ट पे, जो है ये आपका स्वेटर। ये भी क्रॉप वाला स्वेटर है, ठीक है। इतना क्रॉप नहीं है, अच्छा है। इसकी जो स्लीव्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा ही अच्छी हैं, आप देख सकते हो। काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट मटेरियल है, वैसे पॉलिएस्टर है पर बहुत ही रिलैक्स फिट वाला मटेरियल है ये। कैजुअली आप पहन सकते हो उसको। और इसके कॉलर जो है, यानी कि इसका जो नेक का डिज़ाइन है वो मुझे अच्छा लगा। बहुत ही अच्छे तरीके से जो इसकी बुनाई है ना वो बहुत अच्छे वाली है। और ये वार्म भी है, सिर्फ दिखावे वाला नहीं, वार्म भी है। तो मैं इसे हाईली रिकमेंड करती हूँ कि अकॉर्डिंग टू the price अच्छा है। अगर आपको डिफरेंट स्टाइल में जाना है थोड़े प्राइस इसमें देने पड़ेंगे। शीन से थोड़ा महंगा है ये, शीन में तो बहुत सारे कूपन कोड्स भी होते थे, इसमें नहीं होते जनरली। जब भी सेल आए बस तब इसको परचेज़ कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। वीडियो को नहीं, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। आते हैं मेरे नेक्स्ट प्रोडक्ट पे, जो है ये अगेन एक स्वेटर। इसका भी बहुत ज़्यादा ही प्यारा फैब्रिक है। ये भी मेरा विंटर कलेक्शन में जो मैंने इसमें दिखाया है उसमें मेरा फेवरेट टॉप है, स्वेटर है एक्चुअली। इसकी बुनाई और इसकी जो फैब्रिक है ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है और बहुत प्यारा लग रहा था ये पहनने के बाद, मतलब सामने से तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। इसका जो कलर है, कलर कॉम्बिनेशन है वो हर किसी की स्किन टोन पे जाएगा। मटेरियल इसका एक्रेलिक फाइबर है और आप देख सकते हो कि कितना अच्छा है, राउंड नेक है और शोल्डर्स जो है इसके ड्रॉप वाले हैं, यानी कि जो नीचे की तरफ आ जाते हैं। काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, इवन ये बहुत ज़्यादा वार्म भी है, ठीक है। तो पहनने के बाद मुझे लगा कि हाँ मैंने कुछ गर्म चीज़ पहनी है, तो मैं इसे हाईली रिकमेंड करती हूँ। और एक हज़ार रुपये के अराउंड पड़ा था मुझे, तो उसमें मुझे ये वर्दी लगा, फिजूल खर्चा नहीं लगा, बहुत बढ़िया टॉप है। तो आते हैं मेरे नेक्स्ट प्रोडक्ट पे, जो है ये टॉप। इसका जो मटेरियल है वो है पॉलीएस्टर। आप इसका डिज़ाइन देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ये आपकी वेस्ट तक नहीं जाएगा, मतलब शॉर्ट है, क्रॉप है। तो अगर आपको क्रॉप टॉप चाहिए तो आप इसे ले सकते हो। अगर बात करी जाए वार्मनेस की तो हल्का सा वार्म है, पर विंटर्स के हिसाब से इतना नहीं है। आप सिर्फ इसको आती और जाती हुई ठंड में ही पहन सकते हो। बाकी डिज़ाइन देखा जाए या पैटर्न या कुछ अलग पहनने के लिए या लेने के लिए तो बहुत बेस्ट टॉप है ये। इसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है, स्ट्रेचेबल भी है ये। बाकी इसका जो साइज़ है आई थिंक वन साइज़ था या शायद मीडियम, नहीं मीडियम लिया था मैंने, इसमें वन साइज़ नहीं था। तो हाँ, इसमें मीडियम साइज़ लेना है आपको, तब आपको ये फिट होगा। स्मॉल मुझे लगता है थोड़ा छोटा रहेगा। मैं इसे हाईली रिकमेंड करती हूँ। तो आते हैं मेरे नेक्स्ट प्रोडक्ट पे, जो है ये बहुत ही नियॉनिश मतलब कलर में है ये टॉप पूरा।
ऑब्वियसली जब मैंने मंगाया तो मुझे पता था इतना नियॉन आएगा, पर काफ़ी ज़्यादा नियॉन है तो थोड़ा सा ना फेयर कलर जो टोन होगी स्किन उसकी तरफ ही जाएगा ये। दूसरा क्रॉप टॉप का स्टाइल है आपका कि पहनने के बाद इसमें नोट बांध लोगे आप साइड में। मैंने वैसे फ्रंट में बांधा है, साइड साइड में बांधा है। बाकी अगर फैब्रिक वाइज बात की जाए तो पॉलिएस्टर है, काफ़ी ज़्यादा ही अच्छा पैटर्न है। और जो टाई एंड डाई का जो उस पर एक प्रिंट दे रखा है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे, मतलब अच्छा लगा मुझे ओवरऑल। शॉर्ट्स के साथ आप पहन सकते हो और अगर आप इस तरह के कलर्स पहनते हो, प्रेफर करते हो, तभी आप इसे परचेज़ करना। पहनने के बाद कंफर्टेबल भी है, क्रॉप है तो अगर क्रॉप परचेज़ करना है तभी लेना इसको। बाकी मैं इसको हाईली रिकमेंड करती हूँ कि प्राइस के अकॉर्डिंग भी मुझे सही लग रहा था ये, मतलब ज़्यादा महंगा नहीं लगा। थोड़ा सा प्राइस ही है ये नॉर्मल अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट इन सब की साइट से, पर डिफरेंट स्टाइल आपको URBANIC पे ही मिलेंगे क्योंकि मैं काफ़ी शॉपिंग करती हूँ तो मुझे इस चीज़ का पता है। तो आते हैं मेरे नेक्स्ट प्रोडक्ट पे, जो है ये स्कर्ट सेट, पूरा top skirt set. I think ये वन थाउजेंड से अंडर था। मुझे अच्छा ये लगा कि एक हज़ार के अंदर आपको पूरा सेट मिल जाता है, लेकिन एक चीज़ मुझे इसमें ड्रॉबैक जो ये लगा कि जो ऊपर का टॉप है उसका मटेरियल काफ़ी ज़्यादा पतला है। मैंने इसमें साइज़ शायद स्मॉल मंगाया था, आप इसमें मीडियम भी मंगा सकते हो क्योंकि ये बस्ट पे से टाइट आ रहा था तो इस वजह से हल्का सा ओपन हो रहा था, तो वरना पिन लगा लो। बटन्स खुल जाते हैं, शर्ट की तरह भी आप इसे पहन सकते हो। जो नीचे की स्कर्ट है ना उसमें अंदर शॉर्ट्स नहीं दे रखी। मुझे लगता है कि अगर इस तरह की शॉर्ट स्कर्ट है तो उसके अंदर शॉर्ट्स देनी चाहिए इनको, ठीक है, पर नहीं दे रखी। पर ओवरऑल अगर इसका कॉम्बिनेशन देखा जाए तो अच्छा है, ऊपर वाइट है और नीचे पूरा प्रिंटेड स्कर्ट है। मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। उसका जो फैब्रिक है वो है पॉलिएस्टर और काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मैं इसे हाईली रिकमेंड करती हूँ। आते हैं मेरे नेक्स्ट प्रोडक्ट पे, जो है ये श्रग। ये जब मैंने इस पे मॉडल पे देखा था मुझे लगा था थोड़ा सा हैवी फैब्रिक में आएगा, पर इतना हैवी आया नहीं। पर मैं कहूँ तो मुझे सात सौ या आठ सौ के बीच में ये पड़ा था, तो उसके हिसाब से मुझे अच्छा लगा। इसके कॉलर पे आप जो देख सकते हो ना, ये डिज़ाइन छोटा, मतलब छोटे छोटे ब्लॉक्स बने हुए हैं ये इस तरीके के। ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हैं, मतलब कोई कंपैरिजन नहीं है सॉफ्टनेस का। क्या तो टेडी बेयर सॉफ्ट होते होंगे, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हैं, मतलब बहुत अच्छी फील आई थी इनको टच करने के बाद। बहुत ही डिफरेंट स्टाइल का है ये, तो मैं इसे हाईली रिकमेंड करती हूँ कि आप इसे परचेज़ कर सकते हो। और इस तरह का पॉन्चो चलता भी है, बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडी रहता है। जो मटेरियल है वो पॉलिएस्टर है और जिसका स्टाइल है वो बोहेमियन स्टाइल है, तो मैं रिकमेंड करती हूँ। आते हैं मेरे नेक्स्ट प्रोडक्ट पे, जो है ये टू पीस आउटफिट है ये, ठीक है। इसमें जो मेरा साइज़ था आई थिंक मैंने इसमें स्मॉल लिया है जहाँ तक मुझे याद है। तो इसमें बहुत सारे साइज़ हैं, इसमें थ्री एक्सएल या टू एक्सएल तक भी साइज़ है। कलर लेकिन ना इसमें सिर्फ दो ही थे, लाइट की शेड ही है इसमें, डार्क शेड्स नहीं है। बाकी अगर इसकी कंफर्टेबल उसकी बात की जाए, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है टी शर्ट भी और नीचे का जो लोअर है वो भी। इस तरह का ये ट्रैक सूट मान लीजिए आप, इसे आप बाहर भी पहन के जा सकते हो आराम से। अगर आप थोड़ा कैजुअल आउटफिट में कहीं भी ट्रैवल करना चाहते हो तो ये बहुत बेस्ट आउटफिट है।
जो इसका मटेरियल है वो है पॉलीएस्टर। हाँ थोड़ा प्राइसी है ये, आई थिंक वन थाउजेंड से अबव था ये, पर प्राइसी के हिसाब से मुझे अच्छा लगा। लेकिन नीचे आप इसके अंदर आपको सब कुछ न्यूड पहनना पड़ेगा वरना वो विजिबल होगा, पर मैं इसे रिकमेंड करती हूँ। तो चलते हैं मेरे लास्ट प्रोडक्ट की तरफ, but not at all the least. एक सेट मंगाया था मैंने ज्वेलरी का, मतलब पीस मंगाया था, थ्री पीस सेट है ये, ठीक है। इस तरीके से इसमें लॉक दे रखा है, बहुत ही अच्छा है, पॉलिश कहीं से भी ख़राब नहीं थी। दो कलर थे इसमें, सिल्वर और गोल्डन। मैंने गोल्डन मंगाया, सिल्वर आउट ऑफ स्टॉक था। इसमें पहले वाला पहनोगे, फिर दूसरा, फिर तीसरा, मैं आपको दिखा भी दूँगी पहन के। जो इसका मटेरियल है ना वो इसका एलॉय है, एलॉय मटेरियल में दे रखा है इन्होंने। बाकी आ, अच्छा था, लेकिन मैंने इसे वापस कर दिया क्योंकि जो सबसे छोटी चैन थी वो मेरे नेक में बिल्कुल टाइट आ रही थी, मैं कंफर्टेबल नहीं हो पा रही थी, तो मुझे ये वापस करना पड़ा। लेकिन ओवरऑल पीस बहुत ही अच्छा है पहनने के बाद। ये देखिए मैंने पहन लिया है। ये जो वाइट कलर का स्टार है बीच में आएगा, लेकिन मुझे जो सबसे छोटी स्टार वाली चैन है ना बहुत टाइट आ रही थी, मैं रिलैक्स फील नहीं कर रही थी, इसलिए मैंने इसे वापस किया। पर अकॉर्डिंग टू द प्राइस अच्छा है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और प्लीज़ कमेंट करके अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिए। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।